नमस्कार दोस्तो स्वागत है मेरे चैनल में आज मैं आपके साथ सेयर करूँगी दोस्तो कभी कभी आपका मसालेदार सब्सक्राइब कर ना भूले साथी बेल आइकन की घंटी को भी जरूर दबाए मेरा वीडियो का अगला नोटिफिकेशन पाने के लिए यहाँ पर मैंने कड़ाई को गरम कर लिया है और इसमें डालूँगी एक बड़ा चमस सर्सो का तेल और डाल के इसको गरम कर लेंगे एक चमस मेथी दाना डाल के इसको ब्राउन होने तक चला चला के भूनेगे मेथी दाना डार्क ब्राउन होने तक भूनना पड़ेगा नहीं तो सबजी हमारी कड़ी लगेगी मेथी दाना भून के त्यार हो गया है कि दो हरी मिर्च जो मैंने काट के रखा था अब डाल के इसको चला के भूल नगे दोस्तों मेरे वीडियो को लास तक देखें यहां पर मैंने एक केजी लवकी को छोटे छोटे टुकड़ों में काट करके रख लिया है अब इसको कड़ाई में डाल करके मैं अच्छी तरह से मिला दूँगी और मिला करके मैं इसको दस मिनट ठक के पकाऊँगी दस मिनट हो चुक्ड़े हैं अब इसको मैं खोल के एक बार देख लेती हूँ सबजी में हमारा पानी छोड़ दिया है इसी समय मैं डालूँगी यहां पर नमक आधा चमच हल्दी और डाल के इसको मिला के ढख के इसका पानी फिर से सुखाएंगे सबजी का पानी अच्छी तरह से जल गया है और सबजी हमारी बन के त्यार हो गई है अब हम इसको एक कटोरे में शिफ्ट कर लेंगे हमारी बन के त्यार हो चुकी है आप इसे रोटी पराठे या चावल के साथ खा सकते हैं थाइंग ग्रोंक इस तरह सुखाएंगे